वरिष्ठ सांसद डॉक्टर स्वामी साक्षी महाराज मंगलवार को nagpur आए और इन्होंने INBCN के ऑफिस में मुलाकात की। इस दौरान डॉक्टर साक्षी महाराज ने कोरोना महामारी और उसके प्रभाव के साथ ही इस कोरोना काल के दौर के बारे में अपने विचार व्यक्त किए।
डॉक्टर साक्षी महाराज भाजपा से जुड़े एक धार्मिक नेता हैं। वे उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले के हैं। उन्होंने उन्नाव निर्वाचन क्षेत्र से 16वीं लोकसभा चुनाव लड़ी है। साथ ही तीन लाख दस हजार एक सौ तिहत्तर मतों के अंतर से जीत भी हासिल की है। मंगलवार को साक्षी महाराज ने INBCN के कार्यालय में मुलाकात की, जहां INBCN ग्रुप और nagpur मेट्रो समाचार के संचालक सिराज शेख के हाथों साक्षी महाराज को पुष्पगुच्छ और शॉल देकर सम्मानित किया गया। वैश्विक महामारी कोरोना के बारे में साक्षी महाराज ने कहा कि सरकार ने सही समय पर सही कदम उठाए हैं। साक्षी महाराज ने कोरोना काल में सरकार द्वारा किए गए कार्यों की सराहना की। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आलोचनाओं का सामना करते हुए देश को प्रगति पथ पर लाने के हर संभव प्रयास किए हैं।
वैश्विक महामारी कोरोना, जिसे कोविड नाइन्टीन के रूप में जाना जाता है, सारे विश्व के लिए बहुत बड़ी आपदा है। आपके चैनल के माध्यम से मैं भारत सरकार का और देश के प्रधानमंत्री मोदी जी का हृदय से धन्यवाद करूँगा कि जैसे इसकी भनक लगी तो सरकार ने जितने भी आवश्यक कदम होते हैं वो उठाए, तत्काल लॉकडाउन कर दिया। आलोचनाओं को सहन करना पड़ा और लॉकडाउन तो लॉकडाउन होता है कि बताया नहीं और कैसे कर दिया। अब लॉकडाउन करके सारी जितनी आवश्यकताएं थी उनकी पूर्ति कर ली। सारे विश्व की जो स्थिति है बहुत ही भयानक स्थिति है, चिंताजनक स्थिति है। उसमें हम भारत को फिर भी भारत में उसे गनीमत समझते हैं, अच्छा समझते हैं कि यहाँ की सरकार ने ठीक व्यवस्था कर ली। मैं science and technology standing committee में हूँ। अ, मुझे लगता है कि हम लोग दिसंबर तक वैक्सीन लाने वाले हैं। बहुत जोर शोर से काम चालू है और सारे देश में अब ये भारतवर्ष एक ऐसा देश है जो सारे, अ, विश्व के स्वास्थ्य की चिंता करता है। nagpur ही नहीं, पूरी महाराष्ट्र देश की जनता से आग्रह करना चाहूँगा, दो गज की दूरी बहुत ज़रूरी। शासन प्रशासन सरकार जो निर्देश देती है उस निर्देश का पालन करना चाहिए ताकि भारत जीते और कोरोना हारे।